साइब गण जिले के मुफसिल थाना शेत्र में आग लगने से आठ घर जलकर राख हो गई काबू पाने की मशकर शुरू कर दी इधर सूचना मिलता ही दमकल वहान ने मोके पर पहुंच कर मोचा सामाला जब तक आग पर काबू पाया जाता तब तक सब कुछ जलकर राख हो गया मिली जानकारी का अनुसार पांचुश शेक के घर से आग की शुरुआत हुई जब तक लोग संबल पाते आग ने नूरेशा बीबी, मुलताश शेक, मुहमत आलिव, शेक शरीफ, जुबेर, नाजिर के घर को अपनी चपेक में लिलिया आग जनी में अनाज, पशु, घर में रखा सारा सामान, गेने, जेवरात, नगदी, जरूरी दस्तावेत पी जलकर राख हो गए वही पीडित परिवारन प्रसाशन से महावला की मांग की है, वह प्रसाशन मुफसिल ठाने में अगनी शवन वहान तेनात करने की भी मांग की गई दमकल वहान के मुफसिल ठाने में तेनाती से समय पर आग पर काभू पाया सकेगा